हाँ तो आगे तुम लोग तो भाई आज मैं एक मूवी के बारे में बात करने वाला हूँ जिसका नाम है haseen dillruba. और ये वीडियो कोई रोस्ट वीडियो नहीं है बल्कि एक नटशेल है। तो मेरी बाकी वीडियो से ये थोड़ा हटके होने वाला है, सो लेट्स बिगिन। तो भाई कहानी शुरू होती है ज्वालापुर नाम के एक शहर से, जहाँ पे हमें एक बंदा नदी में तैरता हुआ दिखता है।
अमेरिका का दलाल बहनचोद।
उसके बाद हमारी taapsee pannu मतलब कि हमारी फिल्म की हीरोइन कुछ कुत्तों को खाना देते हुए दिखती है और तभी बूम एक बॉम्ब फटता है जिसमें हमारा मूवी का हीरो
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
अगर ये मूवी थिएटर में आई होती तो ऑडियंस का मुंह टट्टा I mean लोटा जैसा बन जाता। पर छोड़ो, बढ़ते हैं आगे। तो हीरो के मरने के बाद शुरू होती है इन्वेस्टिगेशन, जिसमें पुलिस इंस्पेक्टर का रोल निभाते हैं हमारे सीआईडी का अभिजीत भैया। दया, हमें कीड़े लगे थे क्या? हमें क्यों नहीं लिया फिल्म में? हाँ सर, मैं तो फ्री में दरवाजा तोड़ देता। एनीवे, तो इस ब्लास्ट में हमारे हीरो की पूरी बॉडी जल गई होती है और कुछ बचा होता है तो सिर्फ उसका हाथ। पर तभी एक चोमूमल आके हमारे अभिजीत भैया से कहता है,
फिंगरप्रिंट्स एक हाथ के मिल गए हैं, बाकी बॉडी पूरी तरह से जली हुई है, सर पर गहरी चोट है। हाँ सर।
अबे साले।
अबे जब बॉडी पूरी तरीके से जल गया है तो तुझे कैसे पता कि उसके सर पर गहरी चोट का निशान है? How it's possible? तो उसके बाद कहानी जाती है फ्लैशबैक में, जिसमें हमारा हीरो फिर से जिंदा हो जाता है और वो लड़की देखने जाता है। एंड गेस what, वो लड़की कौन है? ना ना, ये लड़की नहीं है, इसको तो हमारे हीरो ने पहले ही देख लिया था, बट बेचारे को देखते ही प्यार हो गया। पर लड़की को कोई महेश नाम का बंदा पसंद था, तो she was like, देखो बबुआ हमको महेशवा बहुत ही पसंद है, तो तुम यहाँ से कट लो नहीं तो तुम्हारी मार लूंगी। और हमारा हीरो बहुत ही शरीफ होता है, तो फिर क्या वो वहां से कट लेता है, बट वो उसको बुला नहीं पाता है, वो बात अलग है।
बहुत तकलीफ होती है।
लेकिन हमारी हीरो की मम्मी she was really काइया पर्सन, तो हमारी हीरो की मम्मी हमारे हीरो को इसी चीज को लेकर ताना मारती है।
पहली बार लड़की देखने गई, कोई प्यार में पड़ता है क्या? तब से देवदासी बन गए हो।
तो हीरो को ये सब अच्छा नहीं लगता और हमारा हीरो रानी से मिलता है, म-, मतलब फिल्म की हीरोइन की नाम है रानी, तो उससे मिलने के बाद हमारे हीरो को उससे भी प्यार हो जाता है, because हमारे यहाँ लड़का लड़की कभी दोस्त नहीं हो सकते।
कुछ भी।
तो फिर ये उसका नाम अपने हाथ में टैटू करवाता है और बैकग्राउंड में गाना बजता है और डायरेक्ट शादी।
पल पल में ना खारा देखावे गोरिया।
और जब शादी होता है तो सुहागरात भी होता है, पर इनके सुहागरात के दिन ज्वालापुर में इतना बारिश होता है, इतना बारिश होता है कि बेचारे घर में पानी आ जाता है। पर हमारा हीरो भी चला गोश्त होता है कि उसे चेंज करके आने से पहले मैं पानी साफ कर दूंगा और उसके बाद
टपाटप टपाटप टपाटप, मालूम ना।
लेकिन हमारी हीरोइन चेंज करके आकर डायरेक्ट सो जाती है और इस चीज को देख के हमारे हीरो के अरमान भी सो जाते हैं एंड he be like,
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
रुको जरा, सबर करो।
अब हमारे हीरो की मम्मी को चाहिए था संस्कारी लड़की, जैसा कि लड़की की फैमिली वालों ने बताया था कि हमारी लड़की बहुत ही संस्कारी है, वो सुबह सुबह उठ जाती है, उसको सब खाना बनाना आता है। बट यहाँ पे सुबह के साढ़े दस बज चुका है और इनकी बहू अभी तक अपने रूम से सो के नहीं निकली। तो सासू अम्मा बी लाइक, और फाइनली सासू अम्मा की बहू आती है, तो सासू अम्मा ना आओ देखे ना ताओ कहती है कि बहू आज तेरी मुंह दिखाई है तो जा जाके अच्छा अच्छा खाना बना और पकौड़े बना, लौड़े नहीं। तो बहू बोलती है सॉरी आंटी जी मुझे पकौड़े बनाने तो नहीं आते। तो सासू अम्मा कहती है क्या तुम्हारी माँ ने तो कहा था तुमको सब कुछ बनाना आता है और तुम संस्कारी भी हो। तो बहू सासू अम्मा से बोलती है चूतिया बनाया तुमको, जो उखाड़ना है उखाड़ लो।
बस फिर क्या, इनके सास बहू के खटपट के साथ ये कहानी आगे चलती जाती है, जिसमें हमारे हीरो का सुहाग रात कहीं गुमनाम हो जाता है।
ਹੱਸਦੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ।
पर एक दिन आता है जिसमें इसकी हीरोइन फुल मूड में होती है, लेकिन हमारा हीरो फुल शर्मीला, बात बात में ये अपनी पुरानी वाले के बारे में बातें चोट देता है। फिर क्या, उसके बाद वही होता है जो इंडिया के आधे हस्बैंड के साथ होता है, कुटाई। उसके अगले दिन हमारी हीरोइन अपने घर वालों से बात करती है और कहती है, मम्मी किस पिसड्डी से शादी करवा दिया तुम लोगों ने, इससे तो कुछ होता ही नहीं। इससे कुछ होता नहीं, इसका मतलब तो तुम समझ गए होगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो इसकी मम्मी इसको कहती है, अरे बेटा नई शादी में ऐसा होता है, तू एक काम कर, उसको सिग्नल दे, जब भी वो तेरे सामने आया तो अपना पल्लू गिरा दे। अब I don't know कि कौन से घर वाले ऐसे करने को बोलते हैं, पर हमारी हीरोइन इनकी बात मान जाती है। और जैसे ही हमारा हीरो इनके सामने जाता है तो ये स्टार्ट।
रानी सात बज चुके हैं। मैं, मैं,
अब हमारे हीरो से कुछ होता नहीं क्योंकि वो बहुत ही शर्मीला है। तब एंट्री होती है harshwardhan rane की, क्योंकि उसका लंबा है चौड़ा, I mean वो लंबा है चौड़ा है। और मजे की बात यह है कि वो अपने हीरो का फुफेरा भाई भी है। वो कुछ दिनों के लिए हमारे हीरो के घर पे रहने को आता है और गेस what, हमारी हीरोइन उस पर फुल लट्टू, इसको इससे प्यार होने लगता है भाई।
ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
एंड हमारी हीरोइन को कुछ बनाने को नहीं आता है, लेकिन वो यूट्यूब पर देख के खाना बनाती है, वो भी सिर्फ और सिर्फ इस भैया के लिए, क्योंकि सी भी लाइक पति जाए माँ चुराने, हम तो उसके फुफेरे भाई से इश्क लड़ाएंगे। फिर फाइनली वो सीन आता है जिसमें हमारी हीरोइन रोटी बना रही होती है और हमारा हीरो को फुफेरा भाई नील आके इनका बाल इधर से उधर करता है। एंड गेस what, इनके बीच वो हो जाता है।
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
तो अब हमारे नील भैया को बकरा खाना होता है तो ये मैडम इनके लिए बकरा लेने जाती है, पर हमारे हीरो की अम्मा फुल वेजिटेरियन, तो सी बी लाइक
काट के फेंक दे भोसड़ी सलाम फेंक दे गंगा में।
पर हमारा हीरो कहता है अच्छा ठीक है, हम इसको अपने किचन में नहीं बनाएंगे, हम इसको दूसरे किचन में बना लेंगे। फिर हमारा हीरो सबसे पहले किचन बनाता है और अपनी वाइफ का हेल्प करता है। That's why people watch Saavdhan India. पर जैसे ही बकरा बनता है तो हमारे नील भैया यहाँ से फरार हो जाते हैं, वो भी इनको बताए बिना। तो इनकी गंडिया फट जाती है क्योंकि उसने इनका फायदा उठा लिया। अब ये इतने गिल्ट में होती है कि जब इनका पति कहता है कि खाना बहुत अच्छा बना है तो ये कहती है कि मैंने बकरा आपके लिए नहीं बल्कि आपके फुफेरे भाई के लिए बनाया था।
अबे साले।
और ये मैडम ये भी बता देती है कि नील के साथ इसने बहुत बड़ी गलती कर दिया है, हम दोनों के बीच इलू इलू हो गया है। तो मटन खाते वक्त हमारा हीरो हीरोइन को बोलता तो कुछ नहीं है, बट उसके अगले ही दिन हमारा हीरो फुल साइको और ऑफिस जाने के बजाय चला जाता है नील के घर और स्क्रू ड्राइवर निकाल के उसको पेलने के लिए एकदम तैयार। पर उसको पेलने के चक्कर में हमारा हीरो खुद ही पिल जाता है और फिर पागलों की तरह जमीन पर बैठा रहता है जब तक कि नील उसको बात करने के लिए बुला नहीं लेता। फिर इनके बीच कन्वर्सेशन चलता है जिसमें हीरो बोलता है, भोसड़ी के भैया के लुगाई को पेलने में तेरे को शर्म नहीं आई? तो वो कहता है कैसा शर्म भैया, मूड बना पेल दिया, सेंटे हो गए थे हम। तो हीरो कहता है ये ठीक है भाई, भैया की मारो क्योंकि वो शरीफ है तो उसकी लुगाई की भी मारो। तो अब हमारा हीरो इसे पीट के घर जाता है और हमारी हीरोइन से कहता है कि अबे ओए चली जा यहाँ से, मैं साइको हो चुका हूँ, साइको, तुझे मार दूंगा मार दूंगा, तुझे भाग जा यहाँ से, साइको हो गया हूँ मैं। तो हमारी हीरोइन भी कहती है अच्छा ठीक है मैं चली जाती हूँ। और पता नहीं कैसे जब ये जाने वाली होती है तब मोहल्ले के लौंडे भाभी का मजाक उड़ाने लगते हैं।
सब बेटी चोद बेटी का चोदो।
पर सबसे ज़्यादा बेइज्जती हमारे हीरो की हो रही होती है तो हमारी हीरोइन डिसाइड करती है कि नहीं, अब मैं नहीं जाऊँगी, अब सब कुछ सही करूँगी, देखा जाएगा जो होगा। बट जैसा कि तुमको मैंने बताया कि हमारा हीरो साइको बन चुका है, उसके फ्लैशबैक आते हैं इसके और इसके बीच हुआ कांड के बारे में, और अब हमारा हीरो हमारी हीरोइन की जान लेने की कोशिश करेगा। तो हमारे भैया अटेम्प्ट करते हैं इसको मारने की। पहले हम ये सीढ़ियों पर शैम्पू गिरा के इसको मारने की कोशिश करते हैं। दूसरे में ये किचन में जला कर मारने की कोशिश करती है, पर ये उसमें भी बच जाती है। अब हमारा हीरो सीधा साधा नहीं है, ये बन चुका है साइको किलर। तीसरे अटेम्प्ट में वो उसको मारने की कोशिश नहीं करता, बल्कि हमारी हीरोइन उसको मारने का मौका देती है और कहती है कि आओ मार लो मेरी, आई मीन मार लो मुझे। तो हमारा हीरो भी लाइक आ रहा हूँ साड़ी, मैं तेरी मार लूंगा, आई मीन मैं तुझे मार दूंगा। पर हमारा हीरो उसको मारने चक्कर में सेंटी हो जाता है एंड ही भी लाइक ऐसा क्यों किया तुमने रानी, मैंने तुम्हारी जवानी में अपनी जवानी लुटाई, पर तुमने तो किसी और पे अपनी जवानी लुटा दी। तो रानी भी लाइक माफ कर दो मुझे, मैं हूँ रानी और अपनी जवानी तुम पे लुटाऊंगी। तो हमारे ऋषु भैया भी लाइक ओके माफ कर दिया तुझे, अब जवानी लुटा अपना।
सह लेंगे थोड़ा सा।
तो जब ऋषु भैया इनको माफ कर देते हैं तो इनका रिलेशनशिप पटरी पे आ जाता है और इनकी लाइफ नॉर्मल हो जाती है। बट इवेंचुअली जब ये लोग मॉल में घूमने गए हुए होते हैं तब इनकी मुलाकात होती है हमारे नील भैया से, जो इनकी गाड़ी के साइड में से अपनी बाइक ठोक देता है और बोलता है अरे सॉरी सॉरी, अरे ऋषु भैया आप क्या हाल है भैया, आप हमें भूले तो नहीं। तो इसके बाद से ट्रिगर होकर रानी गाड़ी से बाहर निकलती है और बदला लेने के लिए उसके बाइक के साइड मिरर तोड़ देती है। ये कौन सा बदला हुआ भाई? तो हमारे नील भैया की गांड फट जाती है और ये अपने गर्लफ्रेंड को मॉल में एंट्री करा के आते हैं और बोलते हैं अरे ओ मैडम बहुत हाथ चले तुम्हारे, लगता है वो दिन भूली नहीं तुम। और ऋषु भैया समझाओ इनको, नहीं तो मैं बताऊं आपको एक एक कहानी। और जैसा कि तुमको पता है कि हमारे ऋषु भैया फुल साइको बन चुके हैं और इनका बदला तो अभी भी अधूरा है ना, तो ये एकदम से गांड फाड़ने के लिए तैयार। कहाँ भागेगा रे तू, तेरी गांड मार देगा मैं। बट कैसे भी नील भैया की गांड फटते फटते बचती है और अगले ही दिन ये उसके घर पहुंच जाते हैं, वो भी अकेले। और जैसे ही ऋषु भैया आते हैं तो ये कांड हो जाता है बम फटने वाला। अब तुमको इस मूवी का क्लाइमेक्स देखने के लिए तुमको पूरी मूवी देखनी पड़ेगी, क्योंकि मैं ये नहीं कर सकता, स्ट्राइक आने का डर होता है। बट इस मूवी में एक साइकोपति है जो किसी को भी मार सकता है और एक फुफेरा भाई भी है जो लड़कियां या भाभियों को देख फूफू करता रहता है। और लास्ट में एक है haseen dillruba, अरे लौड़े का दिलरुबा। बाकी इस मूवी में हमें यही सीख मिलता है कि अगर तुम्हारी शादी हो गई है और तुम्हारी बीबी हॉट भी है तो अपनी बीबी को आप सेटिस्फाइड रखें, नहीं तो इतना चोट हो जाएगा आपकी जिंदगी में। सो प्लीज नील की तरह ना बने, भानु प्रताप की तरह बने। बाकी तुम बताओ कि तुमको ये वीडियो कैसी लगी, आगे से मैं ऐसी वीडियो बनाऊं या नहीं, कमेंट करके जरूर बताना। और अगर तुमको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो। बाकी मिलते हैं तुमसे अगली वीडियो मजदूरी में। तो thank you guys, thank you so much for coming, bye.